हाय ऑल, कैसे हो आप लोग? आज मैं वीकेंड्स में आया हूँ, बहुत सारी बातें करनी है। हे तेजरन डायरी, welcome. Amitabh welcome. कैसे हो आप लोग? अब काहे का जीजू भाई? <laughs> बड़ा अच्छा, अच्छा लगता है, मीन्स लाइक बड़ा अपनापन फील होता है अगर कोई बोलता है, but it's no mean for it, but अपनापन फील होता है। I think, uh, ये प्रतीक ने ही स्टार्ट किया था, जीजू जीजू पहला बोलना उसी ने स्टार्ट किया था, प्रतीक ने, फिर, uh, देवलीना ने, उसके बाद सभी तो बोलने ही लगे। <laughs> Where are you nowadays? Nowadays I am in Greece and next month I am moving to USA and after that I am moving to, uh, Austria and then after that I will be there for a couple of places like Romania, again, uh, Paris, Switzerland, long travel. So I think after COVID restriction लंबा प्लान है अभी। आप लोग बताओ कैसे हो आप लोग, वीकेंड्स कैसा चल रहा है? 45, welcome. कुछ एक्साइटिंग न्यूज़ बताओ, क्या चल रहा है? मैं, मैं टोटली आउट ऑफ लाइक <laughs> ये हूँ, आउट ऑफ, uh, लाइक टच हूँ किसी से भी। लाइक अभी फ़िलहाल मैं केवल वर्क पे ध्यान दे रहा था, अब फ्री हुआ हूँ। वॉइस नॉट ऑडिबल है, कैसे होगा भाई ये फोन? नाउ निखिल बताओ, अभी अभी ठीक है?
BIGG BOSS 16 देख रहे हो? नहीं यार, 16 नहीं देख रहा हूँ अभी फिलहाल तो। Now audible, okay thank you. So अभी फिलहाल तो रियली टाइम नहीं है, बट हाँ थोड़े दिन बाद से देखना शुरू करूँगा। बट इस बार का सेट अच्छा है यार। मेरे टाइम तो मुझे लगता है कि मुझे पसंद नहीं आया था वो, बाहर में आप लोगों को पता नहीं कैसा लगता है। मेरे लिए तो बड़ा डिफिकल्ट था वो सिचुएशन, because मैं कभी इवन uh, मैं हॉस्टल में भी था, जब लाइक IT के हॉस्टल में भी था तो मैं लाइक uh, मुझे सेपरेट रूम था, because उस टाइम ही मुझे uh, याद है कि आईआईटी में नए हॉस्टल फॉर्म हुए थे और हमें सेपरेट रूम दिया गया था। तो मैं कभी भी शेयर्ड रूम में सोया नहीं हूँ। और दूसरी बात कि डिफरेंट ही एनवायरनमेंट था, शेयर्ड रूम था, शेयर्ड बेड था, शेयर्ड बाथरूम भी था। It's very uncomfortable at that time, but ठीक है, गेम था, मैंने एडजस्ट किया। <laughs> उस टाइम तो रियली लाइक बड़ा डिफिकल्ट था। एंड uh, वहाँ पे क्या है ना कि पता नहीं मैं कह सकता हूँ कि नहीं, लाइक स्मोकिंग जोन था, बट फिर भी कुछ लोग तो कहीं भी ये, एंड बाथरूम में मुझे स्मोकिंग बिल्कुल पसंद नहीं है। And I really hate it, and unfortunately I have to adjust over there. <laughs> But हमें देखने में हाँ यार नास, मैंने खाना खा लिया। It's too early for for now, but yes I had, because I have a plan to go out, but unfortunately it's raining over here. Just came back. आप लोग बताओ, आप लोग कैसा? यस, राखी जिंदाबाद। क्यों मैं उससे बोलूंगा कि भाई वो मर जाए? नो, सभी लोग जिंदा और आबाद रहे, सो जिंदाबाद। यार किसी को बद्दुआ देना देने का हम लोग को हक नहीं है। I mean यार कोई आपके साथ गलत करता है, बद्दुआ दे के क्या फायदा, इट्स ओके राइट। हो सकता है डेस्टिनी और फेट यही हो, who knows, something was better. मुझे तो लगता है कि इट्स बेटर राइट। और कुछ कुछ जिंदगी में आपको ऐसी चीजें उतार चढ़ाव होंगे, जैसे कुछ लोगों का साथ आपको उस टाइम खटकता है कि हाँ भाई ये हम लोग अलग हो गए या जो भी है जो, but after that you will realise कि नहीं ये ठीक था, it's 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 for our own good right, so at least ठीक है, वाई टू लाइक किसी को कोसना, किसी को खराब बोलना, नहीं। बिल्कुल निखिल भाई, भाई का मन तो साफ है, ये तो बात है। मैं अपने ओर से, हाँ मैंने गलतियां की होंगी, की है, ऐसा नहीं है मैं नहीं बोल सकता मैं गलतियां नहीं किया हूं, मैं शराफत का पुतला हूं, हाँ, लेकिन जो भी गलतियां की किया हूं वो ऐसी भी नहीं है कि मैं अपने को माफ न कर पाऊं। और इसीलिए बहुत सारे लोग सोचते हैं कि हाँ भाई, I mean definitely अगर मैं बताऊं honestly it's really sad moment, because मैं अपने लाइफ में वन आई मीन लाइक मुझे लाइफ में बस uh, जब शुरू से ही मेरा एक ड्रीम था कि मैं मैं बहुत सारी मैं सब मैं डेफिनेटली किसी लड़की को गलत नज़र से नहीं देखता हूँ। मेरे लिए बहुत ही प्रिसाइज था कि मेरा आई मीन जिससे भी शादी हो या जो जिससे भी मैं घर बसाऊं वही मेरे लिए दुनिया हो, वही मेरे लिए वर्ल्ड हो। एंड लाइक uh, कोशिश तो की बट अनफॉर्चुनेटली नहीं सक्सेस हो पाया। एंड कभी सी मेरा प्रायोरिटी ये नहीं रहा। मेरे बहुत सारे दोस्त जो मीन्स कॉलेज में भी थे या हम मैं बाहर में ही इतने सालों से, मैं लगभग ट्वेंटी फाइव आई मीन मैं नाइन्टी एट से बाहर हूँ, तो इतने पच्चीस साल हो गए। वहाँ पे बहुत सारे लोग डेटिंग करते थे, ये करते थे, बट मैं इन सबसे अलग रहता था। मैं खुद ही आपको बताऊं, मैं दारू नहीं पीता हूँ, ना मैं दारू आज तक टच किया हूँ, ना मैं सिगरेट पीता हूँ, ना मैं दारू पीता हूँ, आज तक मैंने टच भी नहीं किया। मैं बहुत सारे पार्टीज अटेंड किया हूँ but never like mean I haven't touched, तो आप समझ सकते हो। तो मेरे शुरू से एक ड्रीम था कि हाँ नहीं भाई, जो भी है आप जिसके लिए भी जिस जिसके लिए आप रहोगे वो आपके लिए वर्ल्ड होनी चाहिए, उसी से आप सारी चीजें शेयर करोगे, बट नहीं हो पाया। तो हो सकता है यार कुछ हो सकता है, अभी इस किसी को क्या ब्लेम कर सकते हैं, it means कि हो सकता है यार कुछ कुछ लिखा हो, राइट, और उसके लिए कोसते। हाँ बट ये तो है कि मेरे में काफ़ी चेंजेस इस बार आए हैं। मैं अपने को बहुत दिन तक संभालते गया, लेकिन अब मेरे में बहुत सारे चेंजेस हैं। Because definitely मैं अब वैसे लोग, I mean वो वाला रितेश नहीं हूँ जो एक सीधा साधा बंदा था एंड जस्ट लाइक ठीक है किसी को हर्ट ना करना, किसी को ये करना ना, क्योंकि ये दुनिया जालिम है। आप जब तक झुकते जाओगे ना, आप अपना एक गाल बढ़ाते जाओगे, दुनिया तमाशा मारते जाएगी और फायदा नहीं है, राइट। और जहां भी आप दिल से फैसला लोगे ना, तो ये दुनिया ऐसी है कि आपको दिल से अगर फैसला लेने वालों को हमेशा आप प्रताड़ित रहोगे, ये वो लड़का हो या लड़की हो, आप हमेशा प्रताड़ित रहोगे, हमेशा आपको कुछ ना कुछ ये लगा रहेगा, क्योंकि आप दिल से सोचते हो, लोग दिमाग से सोचते हैं। या ऑफ कोर्स ना मैं स्ट्रांग हूँ, आई I really doesn't mean कि मैं किसी को हर्ट करने जा रहा हूँ, but yes I am strong. But yes, मुझे बहुत बार ये लेसन, अब लेसन uh, ये हो गया कि आप डेफिनेटली आपको रिश्ते में भी आपको दिखावा करना है। यार मैं अपने माँ बाप को लेके, मीन मैं जिस परवरिश, मैं एक साधारण फैमिली से हूँ, ठीक है, कुछ लोग इधर कमेंट भी करते हैं, मैं एक साधारण फैमिली से हूँ, मैं जो भी हूँ सेल्फ मेड हूँ, मैं एक बहुत साधारण फैमिली से हूँ। हाँ, मैं ये नहीं कह सकता मैं गरीब फैमिली से हूँ, बट हाँ मैं एक साधारण फैमिली से हूँ, मैं सेल्फ मेड हूँ। लेकिन जो मैंने परवरिश पाई थी, जैसे माँ बाप की इज्जत करना, समाज में जैसे लड़कियों की इज्जत करना, और उसके अपोजिट सारी चीजें मेरे साथ हुई। लाइक like, मुझे विलन बना दिया गया, मुझे कुछ ना कुछ ऐसे ऐसे चीजें मेरे, और मैं सफाई देना पसंद नहीं करता, मैंने कहीं सफाई भी नहीं दी कि क्यों सफाई देना, बट ऐसी ऐसी चीजें और परसेप्शन बना दिया गया जो कि मैं हूं नहीं, राइट। और जो मुझे जानते हैं पर्सनली, they knows कि what kind of person I am. Bigg Boss में वो इंटायरली मेरे लिए डिफरेंट जर्नी थी, और वहां पे I mean I was not very comfortable because see you will not get proper sleep, you will not very comfort zone, because I never lived in those type of life, right. So shared में मैं लगभग बोल रहा हूँ कि मैं 25 साल से बाहर हूँ, तो मैं एक I have my own space, right. तो कैसे मीन्स लाइक मीन्स वो एक डिफरेंट जर्नी थी, बट लाइफ में जो है ना, मैं जो नहीं था उसको प्रोजेक्ट किया गया और उसको बहुत सारी दुनिया ने मान भी लिया, ठीक है। आज भी लोग उसको मान के बैठे हैं कि हाँ ऐसा ही है।
यार जो बंदे, सही बताऊं कि जो बंदा प्रताड़ित होता है ना, आप लोग अपने लाइफ में एक्सपीरियंस करना, मेरे मेरे को मत चुनो, आप अपने लाइफ में एक्सपीरियंस करना। अगर आप किसी को चीट करते हो ना, जो चीट करता है ना वो बहुत हल्ला मचाता है। जो चीट करने वाला बंदा है वो तो सर, जो चीट होने वाला बंदा है वो तो शर्म से ही चुपचाप बैठा रहेगा, राइट? ये फैक्ट है। आप किसी को भी बताऊं कि आप, आप किसी, आप खुद पे आजमा के देखो, जो बंदा जो है ना, जो जिसकी गलती होती है वही ज्यादा हल्ला मचाता है। जिस बंदे की गलती नहीं है ना, बेचारा चुप ही रहेगा, क्योंकि उसके लिए क्या, उसके लिए तो दुनिया ही एंड है, राइट? तो कहीं ना कहीं ऐसे ऐसे लोग हैं जो उसी को सच मान के बैठते हैं, और आपको रियलाइज होगा because, क्योंकि देखो एक बात मैं बताऊं, अपने लाइफ का मैं एक्सपीरियंस तुमसे शेयर कर रहा हूं। आज हमारे पास ढेर टाइम है, मैं काफी सारी बातें करूंगा। लाइक सो लाइफ का एक्सपीरियंस बता रहा हूं ना कि आप ये बात तो जान लो कि आप किसी के साथ गलत करते हो ना, कुछ दिन बाद आपको खुद ना खुद आपको, मैंने भी गलत किया है, मैं आपको, मैं दूध का धुला नहीं हूं, मैंने भी गलत किया है, जिसका प्रायश्चित हो सकता है कि जिसका भरपाया मैंने ये सब में किया है, हो सकता है मैंने अपने लाइफ में गलत किया है और जिसका भरपाया मैंने किया, गलत किया है, मैं जानता हूं कि हाँ, मुझे भी जब सच्चा प्यार मिला, जब लाइक मैंने भी किसी शायद उस टाइम लड़कपन में या जो भी है मैंने एक्सेप्ट नहीं किया, तो उसका मैंने लाइक मुझे भुगतान करना पड़ा। But anyway that's it's it's not big deal. But मैं आपको बता रहा हूं कि आप लाइफ में कुछ भी गलत करते हो ना, कभी ना कभी आपको भरना पड़ेगा, और इसी लाइफ में भर के कोई स्वर्ग और ये नरक कहीं नहीं होता है, आपको इसी लाइफ में भरना पड़ता है, ठीक है? तो कहीं ना कहीं से मुझे लगता है यार कि आ, मैंने जो किया मैं भरा हूं, और मैं गॉड से ये प्रार्थना करता हूं कि यार अब इनफ हो गया, <laughs> मीन्स इट्स ऑलरेडी इनफ हो गया। पता नहीं मैंने कितना बड़ा गुनाह किया कि भाई मुझे इतने दिन तक झेलना पड़ा। बट डेफिनेटली मेरे लिए I mean उस टाइप के जैसे लव और ये से मैं ऊपर उठ चुका हूँ, because मेरा एक ड्रीम है, एक तो बस लास्ट मेरा एक ड्रीम है कि हाँ मैं जब मरूं तो एटलीस्ट मुझे लोग जानते रहे, लोग जानते रहे इन द सेंस कि मैं एक अच्छे लोग, अगर कोई विचार करे कि हाँ ये कैसा आदमी था तो गाली ना दे, बस एक थोड़ा सा उस पे है, क्योंकि बहुत सारे लोग ने परसेप्शन फैला रखा है कि मैं ऐसा हूं वैसा हूं बिना सच्चाई जाने।
बट सच्चाई दोस्तों आप लोगों के सामने जल्दी ही आ जाएगी, आप लोग देखते रहो। और क्या लाइफ में आपको, और I mean आप किसी को जज करने से पहले आप खुद को जज करोगे, तुरंत आपको समझ में आ जाएगा कौन बंदा कैसा है, right? Well that's really cool. Twin Patel, Patel साहब welcome. Guys लो अब छुपे रुस्तम कहाँ है यार, मेरे जैसा बंदा ही नहीं मिलेगा यार, जो है मुंह पे बात करता हूँ, हाँ तो हाँ, ना तो ना। मेरे लिए तो मैं बताऊं कि मेरे लिए आज भी मैं आपको ओपनली बोलता हूँ ना, मेरे लिए BIGG BOSS से मैंने दो रिलेशन पिक किए हैं, प्रतीक और देवलीना, वो हमेशा रहेंगे, ठीक है। ऐसा नहीं है मैं इनसे 24 घंटे बात करता हूँ। बाकी लोग भी, कुछ लोग कनेक्टेड हैं, ऐसा नहीं है। इवन दादा भी मुझे बहुत बार हेल्प के लिए, I mean जैसे अमित शाह जी से उनको कांटेक्ट करना था, फिर से और भी कुछ काम था, तो बहुत बार लाइक उन्होंने कांटेक्ट किया मुझे। बट ठीक है, लाइक और भी लोग हैं जैसे आ, शिल्पा, समिता, ये सब लोग कांटेक्ट में हैं, तो जो लोग कांटेक्ट में हैं उनके साथ अच्छा है यार, we are in touch. और मुझे इंडस्ट्री के लोगों पर थोड़ा सा जो है ना, मीन्स लाइक ऐसा वो फील नहीं आता है यार कि कुछ लोग, कुछ लोग हैं जिनको हाँ मैं पर्सनली कॉल करता हूँ, कुछ लोग हैं ना यार उनके पास, और मैं वैसे लोगों से बहुत हड़कता हूँ, सही बताऊं तो ऐसे लोगों से मैं बहुत दूर भागता हूँ। जैसे आपके साथ, आप यहाँ पे बैठे हो, आपके साथ वाह Ritesh is great, Ritesh is this, Ritesh is that, जैसे रितेश उठ के वहां गया <laughs> साला ये, ये ऐसा है वैसा है, फिर ऐसे लोगों से मैं बहुत दूर भागता हूँ। या एक वे रखो, किसी के लिए आप अच्छा बोल सोचते हो तो अच्छा ही सोचो। सी, आप अगर मैं आपको जज करना है तो मेरा कॉन्सेप्ट ये है, आप अगर सोचते हो ना कि राखी को मैं जज करता हूँ, नहीं, राखी ने जो किया, राखी ने जो हमारा जो साथ था, just like I am happy with that and I don't have any problem with her, right. जो मैं आज भी उसको जब याद करता हूं तो ऐसा नहीं है कि मैं उस, उसकी बुराइयां ढूंढता हूं, उसको गाली देता हूं, उसको कोसता हूं, no, still I will always remember कि उसने मेरे साथ अच्छा क्या किया। मैं किसी को जज करता हूं, अगर किसी को भुलाना भी है, किसी से दूर भी रहना है, तो बेस्ट वे आप उसकी अच्छाई को याद करो, उसने आपके साथ अच्छा क्या किया है, और जस्ट भूल जाओ कि भाई जाओ भाई अपने अपने रास्ते जाओ।
अरे कोई नहीं यार, छुपा रुस्तम या जो भी है यार, चलो it's it's not big deal यार। यहाँ पे यहाँ पे हजारों लोग हजार <laughs> चीजें बोलते हैं, क्या फर्क पड़ता है यार। यहाँ पे कोई आता है वो गाली दे के भी चला जाता है, तो क्या फर्क पड़ता है? फर्क तो पड़ता नहीं है, because आपके गाली देने से या आ, आप किसी के कैरेक्टर साबित करना, do you think कि मेरे खिलाफ जितने भी, जब मैं BIGG BOSS में था, बहुत सारे षड्यंत्र हुए, उससे मेरा इफेक्ट हुआ? कहाँ इफेक्ट हुआ? इफेक्ट तब होता जब मैं अपने नजरों में गिर जाता। इफेक्ट तब होता जब मैं लाइक डेफिनेटली लूज कर जाता। लोगों ने चाल चली थी, किया था, कुछ नहीं हुआ। Because आप ये ही जान लो कि आप कितना भी कुछ कर लोगे, लेकिन सच सच होता है, टैलेंट टैलेंट होता है, राइट? आपका जो टैलेंट है वो आपके मरने तक रहेगा। ना ना बाबा रश्मि, <laughs> don't worry. Like अरे यार, मैं इन सब बातों का माइंड नहीं करता, मैं बहुत ओपन हार्टेड हूँ। मैं इनफैक्ट सबको रिस्पॉन्स भी करता था अपने इनबॉक्स में। मैं अपने मैनेजर को भी बोल के रखा था कि सबको रिस्पॉन्स आप किया कीजिए, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ लोग बस तरह तरह के सवाल करने शुरू कर दिए, जैसे I love you, शादी कर लो, ये कर लो, मैं धोखा नहीं दूंगी। किसी को प्यार हो जाता था, किसी को स्कूल के फीस भरने हैं लेकिन उनको पेटीएम में फीस भरना है, उनका रोल नंबर नहीं बताना है, I mean वगैरह वगैरह। अब देखो एक आया, एक आया भाई कुरैशी बाबू, जिसको ये कह सकते हैं कि बाप मरे अंधेरे में या बेटा पावर हाउस। खुद की औकात होगी नहीं और इधर से तू तड़ाक बात कर रहा है। अरे बात करने के पहले तरीका तो सीख लो यार। अच्छा बोलोगे तो अच्छा सुनोगे। <laughs> ओके, बहुत सारे लोग आए हैं। Okay guys.
ओपनली बात करते हो, ये अच्छी बात है यार, ये अच्छी बात तो है, नो डाउट मुझे ऐसे लोग पसंद भी हैं, लेकिन यार कुछ लोग इस इसका गलत फ़ायदा उठाते हैं, इसलिए कहीं कभी-कभी आपको ओपन बोलना भी अच्छा नहीं होता। राखी से मेरा डिफरेंसेस यहीं पे था, क्योंकि मैं राखी को अच्छी बातें कहता था, मीन्स लाइक मेरे हिसाब से मैं वो नहीं हूँ जो, जैसे देखो लाइक BIGG BOSS की जर्नी में आप लोगों ने समझा कि नहीं, आप लोग जानते हो कि नहीं, BIGG BOSS की जर्नी में भी मैं उसको यही बात पे चिढ़ता था कि भाई मुझे गेम खेलने दो, अगर तुम मुझे हेल्प कर रही हो, मुझे बता रही हो गेम, या मुझे एज अ हेल्प कर रही हो, तो वो मजा नहीं आएगा ना यार। अगर चीट करके कोई पास करे क्या फायदा है यार। मैं इस बात से चिढ़ता था। इनफैक्ट पब्लिक ने देखा नहीं, पब्लिक ने, पब्लिक क्योंकि मेरी कोई लाइक सोशल मीडिया नहीं थी, मेरी कोई पीआर टीम नहीं थी, किसी ने मुझे सपोर्ट नहीं किया, बट पब्लिक ने ये नहीं देखा कि यार राखी के पास ऑप्शन था, मुझे वो बचा सकती थी फिनाले, मीन्स मुझे एलिमिनेशन से बचा सकती थी अपना पावर देके, वो कोई, क्योंकि वो वीआईपी थी, उसको वो पावर था। लेकिन मैंने पब्लिक के साथ, मैंने उसको बोला कि नहीं, तुम इंसाफ करो, तुम इंसाफ करो, तुम ये मत करो, क्योंकि अगर मैं ऐसे में अगर बचता हूँ, मीन्स लाइक तुम्हारे वजह से मैं बचता हूँ, तो मुझे लगेगा कि मैं खेल के नहीं जीता, मैं तुम्हारे रहमो करम पे जीता, तो मुझे ये नहीं चाहिए। तो फिर एक डिजर्विंग कैंडिडेट के साथ गलत हो जाएगा ना। मान जाओ कि जैसे आप किसी को सेलेक्ट करते हो, आप इंटरव्यू ले रहे हो, आप किसी को अनडिजर्विंग कैंडिडेट है उसको सेलेक्ट किए, तो कोई डिजर्विंग कैंडिडेट का तो आपने सीट ले लिया ना। तो इसीलिए मैंने उसको बोला और मैं बाहर आया, मैं खुश था, कोई दिक्कत नहीं थी मुझे बाहर आने से। लेकिन लोगों ने उसको देखा भी नहीं यार। मैं अगर लाइक अगर मेरे आई मीन्स मुझे ये रहता तो मैं सबके जे औरों की तरह मैं बोलता कि भाई मुझे बचाओ, राइट। तो ये दुनिया को दिखाने के लिए या मुझे एक्सप्लेनेशन की जरूरत नहीं है यार, सभी लोग जानते हैं कि कौन वहां पे गेम जो था, मुझे नहीं लगता कि जो गेम हम लोग खेल रहे थे उसमें मैं तुरंत उसका ऑब्जेक्टिव और ये सब समझ लेता था एटलीस्ट लाइक, और उसके हिसाब से खेलता था। करण को सबसे ज्यादा मेरे से खतरा था, वो बोला भी कि मुझे इस बंदे से सबसे ज्यादा खतरा है, राइट। और मैं जब तक था गेम को अपने अनुसार चलाया, लेकिन अब पब्लिक वोटिंग, मेरे पास वोटिंग ही नहीं थी क्योंकि मुझे लोग जानते ही नहीं थे, तो मेरा अकाउंट कहाँ से आएगा।
तो जब तक मैं था, मैं रश्मि को जब चाहा तब जेल भिजवाया, जब चाहा मीन्स देवलीना को बचाया, लाइक बहुत I mean राखी को फिनाले में पहुंचाया, ये सब क्योंकि मेरे पास ही ऑप्शन था। वहां पे वहां पे सभी ने मुझे ही बोला था जब शुरू में प्रतीक और निशांत मेरे पास आए थे कि जीजू आप, हालांकि वो लोग they this is called experience, they knows कि मैं, मेरे पास फैन फॉलोइंग नहीं है और मैं बाहर चला जाऊंगा, तो उन्होंने मुझे ये चांस दिया था कि जीजू आप, आप जाओ, आप फिनाले में जाओगे, सिक्योर हो जाओगे, राखी की तो फैन फॉलोइंग है, लेकिन राखी को मुझे आगे बढ़ाना था क्योंकि देखो यार, हम लोग जिस फैमिली बैकग्राउंड से आते हैं, हम लोग हमेशा सेक्रीफाइस पे बिलीव करते हैं। जो भी हमारे जैसे मेल होते हैं ना, जो मेल रहता है, लाइक परिवार में भी अगर आप देखते होगे, आपके माँ बाप अगर फादर हैं तो फादर इंश्योर करते हैं कि आपके घर में पहले सभी बंदे, सभी उनका सारा जैसे जो भी रिक्वायरमेंट हो पूरा हो जाए, तब वो अपनी रिक्वायरमेंट पूरी करते हैं, राइट। तो मैंने उसी प्रिंसिपल को फॉलो किया और हो सकता है कि वही मेरे, मेरे अंदर थी। मैंने पहले अपने से पहले मैंने राखी को जिताना उचित समझा और मैं जिताया। मैं अपने लिए सेल्फिश नहीं था। अगर मैं सेल्फिश रहता तो मैं खुद को जिताता यार। तो इसीलिए कहीं ना कहीं मैंने जो किया वो I mean appreciable था, बट किसी ने ये नहीं किया, हाईलाइट नहीं किया। बट मुझे उसका कोई मलाल नहीं है कि मैंने हाईलाइट नहीं किया या किसी ने हाईलाइट नहीं किया। बट जो बात है मैं आपको आज बता रहा हूं कि हाँ, ऐसी ऐसी बातें थी। एंड मैं अगर आप अपने दम पे खेलना चाहते हो, मैं कहीं से भी मुझे नहीं लगता है कि मैं खराब खेला, कि मैं सबको सकते में ला दिया था। तीन वीक में ही, मीन्स लाइक तीन चार वीक में जो भी मैं रहा, मैं सबको परेशान कर दिया था। तो ना किसी से मैं डरता था, ना ही गुरु, गुरुबाजी करता था, लेकिन फिर भी गेम को कंट्रोल कर लेता था। तो कहीं ना कहीं मैं, मुझे मजा आ रहा था, सही बताऊं तो मुझे मजा आ रहा था अभी। <laughs> हाँ, ओके ओके गाइस, चलो बहुत सारी बातें हो गई एंड आप लोग अपना ख्याल रखें एंड कुछ भी अगर लगे not love तब, बट हाँ कुछ अच्छी बातें करनी हो तो please feel free, message me, definitely I will respond you back. Thank you so much. कुछ लोग हैं जो रियली डिजर्विंग हैं और रियली मैं बताता हूँ, जैसे निखिल है, बहुत सारे लोग इधर हैं जो यार मैं, मैं बता नहीं सकता हूँ कि आ, आप लोग जो हो, बहुत सारे यहाँ पे फेक मीडिया के लोग जो जिनको हायर किया जाता है, जिनको हायर करके बुलाया जाता है कि मैं इस टाइम लाइव स्ट्रीम करूंगा और आऊंगा। आप लोग जो हो ना, आप लोग मेरे टाइप के हो, जो मीन्स कि किसी, हमारे यहाँ एक कहावत है ना, उद्धव से लेना ना माधव को देना। मीन्स लाइक अपने मन के मालिक, हम लोगों को किसी से स्वार्थ नहीं है और ना ही हम लोग को किसी से ये एक पैसे का लालच है, ठीक है। हम लोग जैसा हैं, अच्छा है तो अच्छा वर्ल्ड को देखते हैं, बुरा है तो बुरा वर्ल्ड को देखते हैं, हम लोग ऐसे लोग हैं। तो इसीलिए आप लोग यहाँ आते हो, because मैं कोई बहुत इंटरेस्टिंग या कोई आपको इंटरटेन करने की बातें नहीं करता हूँ। मैं एक जो है कॉमन, जैसे एक एज अ फ्रेंड बात करते हैं, मैं ऐसे ही बात करता हूँ। एंड गुड कि आप लोग आते हो और आप लोगों की वजह से ही मेरा भी मोटिवेशन रहता है कि हाँ ठीक है, चलो यार, कुछ लोग, मैं आउट ऑफ जितने भी जो रोबोटिक जिंदगी है जिसमें हमेशा लाइक <laughs> जो कह सकते हैं सॉफ्टवेयर की जिंदगी जो है, उससे आउट होके एटलीस्ट आप लोगों से बात करके रिलैक्स होता हूँ कि हाँ भाई कोई अपना है, कोई दोस्त है, कम से कम BIGG BOSS जाने से ये तो फायदा हुआ कि हाँ कुछ लोग हैं जिनको कह सकते हो कि हाँ विदाउट एनी मीन्स स्वार्थ के या विदाउट किसी के कहने पे आप जुड़े हुए हो। तो thank you so much, love you all.